ये हमारे पास glossy Paper आप देख सकते हैं जो है 130 GSM में नोवा कंपनी का, और ये है 180 GSM में, और ये है ए फोर पेपर पर जो हम लेमिनेशन करते हैं वो है Lamination Pouch, लेमिनेशन पेन। और वहीं आप देखेंगे तो ये है 125 माइक्रोन में Lamination Pouch आईडी कार्ड के लिए, और ये है 250 माइक्रोन में, और ये हमारा ए फोर वाला है, ये है सौ माइ अस्सी माइक्रोन में, ये हमारा अस्सी माइक्रोन में है, इसमें जो सौ सीट निकलती है। अब हम जानते हैं कि आपके लिए जो हमारा जो ये glossy Paper है ये आपके लिए जो कौन सा लेना चाहिए, 130 GSM में लेना चाहिए या फिर 180 GSM में लेना चाहिए, और आपके लिए 130 GSM का जो glossy Paper है वो कब यूज़ करना चाहिए, और आपके लिए जो 180 GSM का glossy Paper है वो कब यूज़ करना चाहिए। तो इस वीडियो में आपके लिए जो है डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूँ इन glossy Paper के बारे में। और इन जो भी आप देख रहे हैं यहाँ पर ये एक सौ अस्सी तीस GSM में, ये एक सौ अस्सी GSM में, और ये अस्सी माइक्रोन में हमारी ए फोर के पेपर में, और ये हमारा जो है एक सौ पच्चीस माइक्रोन में, और ये दो सौ पचास माइक्रोन में। तो इन सभी का जो है परचेस करने का लिंक आपके लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सीधे लिंक पर क्लिक करके भी जो है परचेस कर सकते हैं। तो हम जानते हैं पहले सबसे जो है एक सौ तीस GSM में, तो सबसे पहले तो हम इसकी जो है ओपन करते हैं इसको। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी जो है पैक है, मैंने इसे खोला भी नहीं है। इसमें जो है पचास सीट है और एक सौ अस्सी GSM वाले में भी हमारी जो है पचास सीट है। अब ये देख सकते हैं हमारे पास जो है एक सौ तीस GSM में है ये glossy Paper.
अब मैंने 130 GSM वाला पेपर भी निकाल लिया और 180 GSM वाला भी, और यहाँ पर ये मैंने जो है Lamination Pouch भी निकाल लिया और ये आईडी कार्ड का Lamination Pouch भी मैंने निकाल लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
अब हम जानते हैं सबसे पहले जो एक सौ तीस GSM वाले पेपर को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारा एक सौ तीस GSM वाला पेपर। तो इस पेपर में अंतर क्या है एक सौ तीस में और एक सौ अस्सी GSM में। देखिए ये है एक सौ अस्सी का, तो इसमें क्या अंतर है कि जैसे कि मान लीजिए आप जो है एक सौ तीस GSM का पेपर लेते हैं तो इसमें और इसमें आपके लिए जो सफाई में तो जो है ज़्यादा कुछ भी अंतर देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल सफाई तो जो है सेम ही है। अब जैसे कि इसमें जो आप देखेंगे इसकी मोटाई है तो इसकी जो है कम है थोड़ी, ये देख सकते हैं आप। और जो हमारा एक सौ अस्सी GSM का है, तो जैसे कि मान लीजिए आप जो है कोई आईडी कार्ड प्रिंट निकाल रहे हैं तो आपके लिए जो एक सौ तीस GSM का जो पेपर है वो यूज़ करना चाहिए, क्योंकि सफाई तो जो है बराबर आती है और आपका जो कार्ड है वो थोड़ा पतला भी रहेगा और सफाई भी अच्छी आएगी और कार्ड जो है देखने में भी अच्छा लगेगा और आपकी जो है बचत भी होगी। और अगर आप 180 GSM का जो पेपर है इस पर अगर आप कार्ड निकालेंगे तो आपका जो कार्ड है वो थोड़ा उसकी जो है मोटाई बढ़ जाएगी। और ये जो है 180 GSM का जो पेपर है ये थोड़ा मोटा रहता है, ये देख सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपका जो कार्ड है वो बढ़ जाए, मोटाई हो जाएगी, तो उसमें लेमिनेशन करने में आपके लिए जो समस्या आएगी, मतलब कि आप देखेंगे तो कॉर्नर से थोड़ा थोड़ा जो है चिपकेगा नहीं लेमिनेशन आपका। तो आपके लिए क्या करना है कि जो आईडी कार्ड या फिर आप जो भी कार्ड प्रिंट करते हैं उसके लिए आपके लिए जो है 130 GSM का पेपर यूज़ करना है। और आप जो जैसे कि मान लीजिए आप फ़ोटो निकालते हैं जो पासपोर्ट साइज़ के या फिर जो है चार छः के, तो आप इस पेपर पर निकालें फ़ोटो, क्योंकि ये जो है मतलब फ़ोटो के लिए जो है काफ़ी अच्छा रहेगा ये पेपर। और ये जो है आप आईडी कार्ड के लिए रखें, क्योंकि इसमें जो है ये पतला रहता है। सफाई जो है, सफाई में आपके लिए कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलेगा, ये देख सकते हैं। सिर्फ ये जो है मोटा है और ये है पतला है, ये देख सकते हैं, यही अंतर है दोनों में। तो आपके लिए जो है फ़ोटो मोटो के लिए निकालना है तो ये यूज़ करें, अगर आपके लिए आईडी कार्ड के लिए करना है तो आप ये यूज़ करें। अब हम जानते हैं ये Lamination Pouch के बारे में। तो ये है, ये देख सकते हैं Lamination Pouch जो कि 80 माइक्रोन में है। आप चाहें तो जो है ज़्यादा माइक्रोन में भी ले सकते हैं, जैसे ही कि आप देखिए ये है 80 माइक्रोन में, तो ये है थोड़ा पतला। अगर आप जैसे कि 125 माइक्रोन 250 माइक्रोन में लेंगे तो वो रहेगा मोटा। तो ये है हमारा पतला है थोड़ा, तो आप ये नॉर्मली डॉक्यूमेंट्स के लिए आप ये लगा सकते हैं। क्या है कि डॉक्यूमेंट्स भी जो है कभी मुड़ भी जाए तो भी कोई समस्या नहीं आएगी, और ये जो है आसानी से मुड़ भी जाएगी ये पन्नी डॉक्यूमेंट्स के साथ ए फोर पेपर में, ए फोर साइज़ की है। और ये है 125 माइक्रोन में Lamination Pouch. तो ये ये भी आप देख सकते हैं, ये जो एक सौ ये अस्सी वाली है ना, इससे थोड़ी सी हाई है ये, ये थोड़ी मतलब इससे ज़्यादा है, इससे थोड़ी ज़्यादा मोटी है। तो ये है 125 माइक्रोन में। और ये आप देखेंगे तो ये है 250 माइक्रोन में। ये जो है ये सबसे हाई है, इसमें सबसे अच्छी पन्नी है ये। क्या है कि इससे आपका जो कार्ड है ना वो बिल्कुल ही कड़क रहेगा, मतलब कि आप देखेंगे तो सफाई भी आपके लिए इसमें जो है देखने को अच्छी मिलेगी और आपका कार्ड भी जो है बिल्कुल कड़क हो रहेगा। तो इस तरह से आपके लिए जो है कौन सा, तो आप मान लीजिए जैसे कि आप आईडी कार्ड प्रिंट कर रहे हैं तो आप जो है ये वाला लगाएं, दो सौ पचास माइक्रोन में लगाएं। और आप नॉर्मली मान लीजिए आप जो है अंतर आपके लिए जो है कुछ भी नहीं मिलता, थोड़े बहुत रुपयों का मिलता है इन दोनों पाउच में। तो आप हो सके तो ये 250 माइक्रोन की ही ज़्यादा यूज करें और ये जो है कम करें, मतलब आप नॉर्मली आप अपने हिसाब से कर सकते हैं कि आपके लिए जो कब ये तो, तो यहाँ पर ये इन दोनों में आपके लिए जो है पचास पचास सीट देखने को मिलती है। आप इनकी मोटाई भी देखेंगे ना तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो 50 सीट है, लेकिन इसकी मोटाई आप देख सकते हैं। और अब आप देख सकते हैं इसमें भी जो है 50 सीट हैं, तो इसकी मोटाई आप देख सकते हैं ए फोर साइज़ में है, ये देख सकते हैं दोनों में अंतर।
दोनों में पचास सीट है, लेकिन फिर भी आप अंतर देख सकते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपके लिए जो है कौन सा पेपर लेना चाहिए और कब कौन सा पेपर जो है यूज़ करना चाहिए। अगर आपके लिए वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए।